स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom affective study में। आज हम लोग पढ़े हैं कक्षा आठ गणित अभ्यास दस एफ चतुर्भुज की रचनाएं भाग एक। ठीक है, हम लोग चतुर्भुज की रचनाएं में एफ मतलब कि इससे पहले का सारे चैप्टर पढ़ चुके हैं। आप लोग अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर के देख लीजिएगा। इसका हम लोग एफ का पहला जो भाग है उसको देखते हैं। इसका पहला सवाल दिया हुआ है, चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना कीजिए जिसमें ए बी और बी सी बराबर तीन सेंटीमीटर दिया हुआ है, ए डी और सी डी बराबर पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है। मतलब ए डी या सी डी दोनों का वैल्यू क्या है, पाँच है। यहाँ पे ए बी चाहे बी सी दोनों की वैल्यू क्या हमारा तीन सेंटीमीटर है। और कोण ए बी सी में एक सौ बीस डिग्री। अब समझिएगा ये किसका है, ए का है एक सौ बीस या बी का है एक सौ बीस या सी का भी एक सौ बीस है। तो जब भी अगर तीनों लिख करके अगर एक सौ बीस या किसी भी कोण का मान दे देता है तो इसका मतलब बीच वाले का होता है, ठीक है ना। मतलब ये कोण बी बराबर कितना दिया है, एक सौ बीस डिग्री। बात समझ में आ गया? तो इस तरीके से समझिएगा, मतलब कोण बी बराबर कितना है, एक सौ बीस डिग्री। अब करेंगे हम लोग इसको सॉल्व। तो देखिएगा कैसे इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को जो चीज़ दिया है उसको लिखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो चीज़ दिया हुआ है उसको लिखते हैं। तो दिया क्या है वो देखिए, दिया है, दिया है, दिया क्या है वो देखिए। दिया सबसे पहले हमारा ए बी बराबर, यहाँ पे देखिए ए और बी जो दिया हुआ उसको लिखिए, ए बी बराबर तीन सेमी, तीन सेमी। यहाँ पे बी सी बराबर भी क्या दिया हुआ, बी सी बराबर भी तीन सेमी, तीन सेमी। आप अलग अलग भी लिख सकते हैं या फिर जैसे लिखा वैसे लिख सकते हैं, जैसे दिया है वैसे ही लिख सकते हैं। फिर तीसरा हमारा क्या हो जाएगा, ए और डी बराबर कितना दे दिया हमारा, ए डी बराबर बराबर पाँच सेंटीमीटर। यहाँ पे दिया हुआ ए डी बराबर कितना हमारा पाँच सेंटीमीटर। और यहाँ पे हो जाएगा सी डी बराबर कितना दे दिया हमारा, सी डी बराबर पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। अब देखिए और दूसरा एक चीज़ और भी दिया है कि कोण यहाँ पे ए और बी और यहाँ पर हो जाएगा सी बराबर कितना दिया है, एक सौ बीस डिग्री। हमने बताया है अभी कि जो बीच में होता है वही कोण मानते हैं, मतलब कहाँ पर कोण बनाएंगे हम लोग एक सौ बीस डिग्री का, तो बी पर, ठीक है ना। कोण ए बी मतलब यहाँ पे बी है तो बी पर, ठीक है, ये बी है, ठीक है। अब बात को समझिएगा, अब क्या करेंगे, रचना करनी है किसकी वो समझ लीजिए। रचना करनी है, रचना करनी है, करनी है, रचना करनी है किसकी वो देख लीजिए। रचना करनी है चतुर्भुज ए बी सी डी की, चतुर्भुज, ठीक है ना। यहाँ आप लिखेंगे चतुर्भुज, चतुर्भुज, चतुर्भुज ए बी सी डी की, चतुर्भुज ए बी सी डी की क्या करना है हमें, रचना करना है। अब लिखेंगे रचना के चरण, क्या लिखेंगे हम लोग, रचना के क्या हो जाएगा हमारा चरण, रचना के चरण। और चरण में नंबर वन लिख दीजिएगा और इसी number two three four five five तक लिखिएगा, ज़्यादा मत लिखिएगा, ठीक है ना, कभी भी लिखना होगा तो, ठीक है ना।
आ, इसमें से एक सवाल आता है आठ नंबर का, सात नंबर का, जो भी आता होगा, ठीक है ना। कहीं कहीं अब स्कूल वालों पे डिपेंड करता है कि कितने नंबर का वो लोग दे रहे हैं, ठीक है। अब इतना हो गया, अब इसका निर्माण करेंगे। अब निर्माण कैसे करेंगे वो देखिए, निर्माण कैसे मतलब बनाना, कैसे इसको बनाएंगे। सबसे पहले दिया हुआ हमारा क्या चीज़, तो ए बी, ए बी बराबर दिया हमारा तीन सेंटीमीटर, तो ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर की एक लाइन खींच लेंगे। ए बी बराबर कितना कर लेंगे हम लोग, तीन सेंटीमीटर की एक लाइन खींच लेंगे। यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा हमारा तीन सेंटीमीटर की लाइन, ये यहाँ पे और यहाँ पे ये तीन सेंटीमीटर, इसको हम लोग इस तरीके से खींच लेते हैं। और यहाँ पे लिख देंगे ए और यहाँ पे लिख देंगे बी। एक मिनट नाप लूँ, ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर है ना, हाँ तीन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे लिख देंगे ए और यहाँ पे लिख देंगे बी और यहाँ पे लिख देंगे हम लोग तीन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। अब दूसरा हम लोग को क्या करना है, ए बराबर कितना हमारा हो जाएगा, सॉरी ए बी, ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी से सी कितना है तीन। तो सबसे पहले हम लोग तीन सेंटीमीटर की एक क्या करते हैं हम लोग, सॉरी एक सौ बीस डिग्री भी यही सी पर है, बी पर ही है। तो सबसे पहले हम लोग एक सौ बीस डिग्री का कोण खींच लेते हैं, सबसे सिंपल रहेगा, एक सौ बीस डिग्री का कोण खींच लेते हैं। तो एक सौ बीस डिग्री हम लोग आराम से इससे चाहे तो बना सकते हैं, इसलिए इसी से बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से, ये थोड़ा सा छोटा पड़ रहा है हमसे, एक सौ बीस डिग्री का। देखिए कैसे बनाएंगे वो देखिए, यहाँ पे एक चाप रखेंगे, रखने के बाद पहला चाप जो कटता है वो सिक्सटी डिग्री का होता है, और दूसरा जो चाप काटता है वो भी क्या होता है हमारा सिक्सटी डिग्री का होता है, ठीक ना। थोड़ा बड़ा आप लोग बनाइएगा, ये होता है सिक्सटी डिग्री का। और इसको ही हम लोग क्या करेंगे, आगे तक खींच देंगे, इसको आगे तक हम लोग क्या करेंगे, खींच देंगे। दिख रहा है आप लोगों को, ये दिख रहा है ना, यहाँ से थोड़ा सा बढ़ा के खींच लेंगे, ये हम लोग खींच लेते हैं एक सौ बीस डिग्री का। लेकिन इसमें बोल रहा है एक चीज समझिएगा, इसमें क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि जो बी और सी है, मतलब बी से जो सी है वो तीन सेंटीमीटर है। तो हम लोग क्या करेंगे, बी से सी के लिए तीन सेंटीमीटर की दूरी लेकर चाप काट देंगे। तो तीन सेंटीमीटर मतलब यहाँ से ये वाली दूरी लेकर के यहाँ तक ये चाप, चाप काट देंगे। तो यहाँ से ये चाप काट दिए, ये तीन सेंटीमीटर का, तीन सेंटीमीटर का ये चाप कट गया। अब जहां पे ये कटा वहीं क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। यहाँ जहां कटा है वहीं पे क्या हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया हमारा सी। अब बोला हमारा कि ए और डी बराबर, ए से डी भी क्या हमारा पाँच सेंटीमीटर है, और डी से मतलब सी से डी भी पाँच सेंटीमीटर है। तो अब समझिएगा, सी से डी भी पाँच सेंटीमीटर है और ए से डी भी पाँच सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पाँच सेंटीमीटर का एक चाप रखेंगे, चाप रखेंगे, ए से भी पाँच सेंटीमीटर लगाएंगे, ए से भी क्या करेंगे हम लोग, पाँच सेंटीमीटर इधर लगा लेंगे कहीं भी, ए से ये पाँच सेंटीमीटर यहाँ पे कहीं भी इधर इसी रेखा पर हमारा क्या होगा, डी होगा। और सी से भी क्या करेंगे हम लोग, डी से रेखा को काटेंगे, जहां ये कट जाता है वही दूरी, मतलब इससे भी पाँच किलोमीटर की दूरी पर है और इससे भी पाँच किलोमीटर की दूरी पर यही एक बिंदु है। तो इसका मतलब दोनों बिंदु जहां पे काट रही वहीं क्या हो जाएगा हमारा, डी हो जाएगा। दोनों बिंदु जहां पे काट रही वहीं क्या हो जाएगा हमारा, डी हो जाएगा। थोड़ा सा ये मोटा चल रहा है, ये वाला पतला चल रहा है, दो पेंसिल है हमारे पास, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा डी, ठीक है।
अब इस डी को हम लोग इससे मिला लेंगे, डी को हम लोग किससे मिला लेंगे, ए से, ठीक है ना, ए से मिला लेते हैं, ये हो गया। और इसको हम लोग यहाँ से मिला लेते हैं, यहाँ से सी से मिला लेते हैं, ये इस तरीके से, सॉरी थोड़ा सा, सी से इस तरीके से मिला लेते हैं, जहां ये मिल गया। अब देखिए ये मिल गया, बन गया। अब ये हमारा कितना, हमारा तीन सेंटीमीटर, तो लिख दीजिएगा तीन सेंटीमीटर। और यहाँ से दूरी कितना हमारा पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख देंगे पाँच सेंटीमीटर, ये पाँच सेंटीमीटर हो गया। इस तरीके से यहाँ पे डी मिल गया, यहाँ सी मिल गया, यहाँ बी मिल गया, यहाँ पे अरे सॉरी ए मिल गया, बी मिल गया। अब इसको लिखना है तो आप लिख सकते हैं रचना के चरण में। सबसे पहले लिखिएगा हम लोग कि सबसे पहले हमने, ठीक ना, कहें तो मैं लिख देता हूँ, इसको लिख देता हूँ, ध्यान से देख लीजिएगा। पहले हम लिखेंगे सबसे पहले हमने, सबसे पहले पेन से लिख दे रहा हूँ, सबसे, ठीक ना, पहले पहले हमने, इसीलिए मैं नहीं लिखता हूँ, ज़्यादा टाइम लग देता है, इसलिए मैं बोल देता हूँ, हमने तीन सेंटीमीटर, तीन सेमी की रेखा, ठीक ना, रेखा खंड ए बी खींचा, रेखा खंड ए बी खींचा, ए बी खींचा, खींचा, ए बी खींचा। फिर हमने क्या किया, दूसरे चरण में लिख दीजिएगा, चरण नंबर दो हो जाएगा यहाँ पे, चरण नंबर ये हो जाएगा दो। अब दो में क्या किया हमने, फिर फिर हमने क्या किया था, बी से 120 डिग्री का कोण बनाया, बी से, बी से, ठीक ना, फिर बी से 120 डिग्री, 120 डिग्री का कोण, कोण बनाया, बनाया और उसको मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं एक्स तक खींचा इसको, बी को, बी को, सॉरी, बी को एक्स तक, एक्स तक बढ़ाया, ठीक ना, बढ़ाया, ठीक ना। अब देखिए बी से फिर यहाँ पे लिखेंगे, फिर बी से, ठीक ना, बी से तीन सेंटीमीटर का चाप लगाया, तीन सेंटीमीटर का चाप लगाया, लगाया, ठीक ना। जहां चाप कटता है वो क्या हो जाएगी, वो बिंदु जहां पे चाप कटता है, जहां चाप कटा वह बिंदु सी है, सी है, जहां पे चाप कटा वो बिंदु सी है। सी से हमने पांच सेंटीमीटर का चाप लगाया। फिर लिखेंगे दूसरा, दूस-, तीसरे में कि ए से, ए से पांच सेंटीमीटर तथा सी से पांच सेंटीमीटर का चाप लगाया, चाप लगाया। दोनों एक दूसरे को जहां काटते हैं, ठीक ना, दोनों जहां पे काटते हैं, ठीक ना, दोनों, दोनों, ठीक ना, दोनों चाप जहां एक दूसरे को काटते हैं, को काटते हैं वह बिंदु, वह बिंदु क्या हो जाएगी हमारी, डी है, ठीक है ना। चौथे नंबर पर लिख दीजिएगा आप डी को हमने, मतलब कि डी को ए से, चौथे बिंदु में आप लिख लीजिएगा, टाइम बहुत ज़्यादा जा रहा है, देखिए आठ मिनट हो गया एक ही सवाल में, ठीक है ना। यहाँ पे लिख दीजिएगा चौथे नंबर पे कि डी को सी से तथा डी को ए से मिलाया, ठीक है ना, डी को सी से तथा यहाँ पे डी को ए से मिलाया। अंत में लिख दीजिएगा कि इस प्रकार या अंततः हमने चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना की, ए बी सी डी की रचना की। समझ में आ गया? इस तरीके से आप लोग लिख लीजिएगा। देखिए मैंने जो किया वही लिखा है अपनी मर्जी से। आप लोग कहीं भी खोजेंगे ये बुक में कहीं भी ऐसा नहीं लिखे मिलेगा लिखा हुआ। आप लोग सोचेंगे किताब में तो कुछ अलग लिखा, आप कुछ अलग लिखवा रहे हैं, नहीं, जैसा मैंने बनाया वैसा लिख रहा हूँ, जस्ट वही करना होता है इसमें, जैसे आपने इसको बनाया वैसे इसको लिख देना होता है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके दूसरे सवाल को देखते हैं कि दूसरा सवाल है कैसे। दूसरा सवाल हमारा दिया हुआ है कि चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना कीजिए जिसमें ए बी बराबर यहाँ पे दिया हुआ दो दशमलव कितना हमारा पाँच दो दशमलव आठ सेंटीमीटर और बी सी बराबर दे दिया हमारा कितना तीन दशमलव एक सेंटीमीटर और सी डी बराबर दे दिया हमारा दो दशमलव छः सेंटीमीटर, तो डी ए बराबर दे दिया तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर और कोण ए बराबर साठ हो, तो चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना करनी है। आप लोग रचना लिख लीजिएगा, मैं इसको रचना करके मतलब रचना कैसे बनेगा उसको बना करके दिखा रहा हूँ और जैसे बनाऊंगा वैसे ही रचना आप लोग लिख लीजिएगा। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ए बी बराबर दो दशमलव आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है तो ए बी बराबर दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का लाइन खींच लेंगे। सबसे पहले हम लोग दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का लाइन खींच लेंगे। यहाँ पे दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का, यहाँ दो हो गया, पाँच हो गया, छः सात आठ, मतलब ये आठ तक लाइन खींच लेंगे। दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का लाइन, दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का लाइन खींचने से पहले ए लिखिएगा, यहाँ पे बी लिखिएगा, ये दो दशमलव आठ लिख दीजिएगा, आठ सेंटीमीटर। एक चीज़ और लिख दीजिए, दिया है, क्या दिया हुआ वो लिख दीजिए, दिया है, दिया क्या क्या है वो सबसे पहले लिखा जाता है, ठीक ना। दिया हुआ क्या चाहिए हमारा, ए और बी बराबर कितना दी, दो दशमलव आठ, ठीक ना, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। दूसरा हमारा बी और सी, बी सी बराबर दे दिया हमारा कितना, तीन दशमलव एक सेंटीमीटर, ठीक है ना। और सी और डी बराबर दे दिया हमारा दो दशमलव छः सेंटीमीटर, ठीक है ना। और यहाँ पर जगह डी और ए बराबर दे दिया हमारा तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर, ठीक है ना। और कोण ए बराबर दे दिया हमारा कितना, सिक्सटी डिग्री, ये दिया हुआ है। रचना करना है हमको, लिख दीजिए रचना करना है, रचना किसका करना है वो देख लीजिए। तो रचना करना हमारा क्या चाहिए, चतुर्भुज, चतुर्भुज भुज A B C D, A B C D की, ठीक है ना। अब लिखेंगे यहाँ पे रचना के चरण, रचना के क्या हो जाएंगे हमारे चरण।
चरण। अब रचना के जब चरण लिखेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा, एक नंबर डाल दिए, जो किए हैं वो लिख दीजिएगा, ठीक है ना। जैसा हमने अभी बनाया है कि ए बी हमारा दो दशमलव आठ सेंटीमीटर, तो सबसे पहले लिखेंगे कि हमने ए बी दो दशमलव आठ सेंटीमीटर के एक रेखाखंड खींचा, ये पहले हम लिख देंगे। इस तरीके से लिखते रहिएगा। पहले हम लोग इस चित्र को बना लेते हैं, कैसे बनेगा वो देख लीजिए। सबसे पहले हमने क्या किया, दो दशमलव आठ सेंटीमीटर रेखा खींचा। दूसरे नंबर पर क्या करना हम लोगों का, ए बार से हम लोग सिक्सटी डिग्री का कोण बना लेंगे, तो ए से हम लोग साठ डिग्री का कोण यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग बना लेते हैं। ए से हम लोग साठ डिग्री का कोण बना लेंगे। ए से ये यहाँ पे ये चाप लगा देंगे, साठ डिग्री का कोण हो जाएगा। ए से ये साठ डिग्री का कोण बन गया। अब ये साठ डिग्री का कोण हो गया तो इस साठ डिग्री का कोण को इस तरीके से खींच देंगे, यहाँ से लगा करके ये साठ डिग्री का कोण जहाँ से जा रहा है ये खींच देंगे। खींच दिया हम लोग। अब खींचने के बाद क्या करना है हमको कि ए से ही, ए से फिर दूसरी कोई दूरी दी हुई है तो ए से डी के लिए कितना तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर, तो ए से डी के लिए तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर का चाप खोलेंगे और लगा देंगे। तीन दशमलव तीन मतलब ये तीन है और एक दो तीन, मतलब ये तीन पर रख के और तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर का ये एक को चाप ले लेंगे और लेने के बाद यहाँ से तीन दशमलव तीन का यहाँ पे लगा दिए, ठीक है ना। ये हो जाएगा हमारा डी, क्योंकि ए से ये डी हो गया, डी हो गया, ठीक है। अब देखिए दूसरा हम लोग क्या कर रहा है, डी से, डी से सी के लिए दो दशमलव कितना हमारा, दो दशमलव यहाँ पे छः सेंटीमीटर, तो डी से सी के लिए दो दशमलव छः सेंटीमीटर, दो हो गया, पाँच हो गया, छः, दो दशमलव छः सेंटीमीटर का डी से हम लोग चाप लगा देंगे। डी से ये चाप लग गया, ये हो जाएगा दो दशमलव छः, डी से हम लोग दो दशमलव छः, ठीक है। अब देखिए दूसरा चीज बी से भी बोला है, बी से तीन दशमलव एक, तो बी हो गया तीन हो गया, यहाँ पे तीन दशमलव एक, ये थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे और तीन दशमलव एक से यहाँ से चाप लगा देंगे। जहां ये काट रहा है यहीं पे क्या हो जाएगा हमारा सी बिंदु हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा सी बिंदु। अब सबको मिला देंगे, डी को सी से मिलाएंगे, डी को देखिए सी से मिलाते हैं, डी को सी से मिलाया और बी को भी सी से हम लोग मिला देंगे, बी से हम लोग सी को मिला देंगे। अब जो भी दूरी होगी उसको लिख लेते हैं। यहाँ से ये दूरी कितनी हो जाएगी हमारी, ये दूरी कितनी थी हमारी, मतलब ए से डी की दूरी कितनी थी, ए से डी तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर, तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर। फिर दूसरा हमारा क्या दिया हमारा, ये सिक्सटी डिग्री है, सिक्सटी डिग्री लिख दीजिएगा। यहाँ पे सी से डी के लिए कितना था या डी से सी के लिए कितना हमारा दो दशमलव छः, तो दो दशमलव छः सेंटीमीटर। अब यहाँ पे देखिए बी से सी के लिए कितना है तीन दशमलव एक सेंटीमीटर, तो यहाँ पे जाएगा तीन दशमलव एक सेंटीमीटर। अब बाकी जैसे बनाए हैं वैसे आप इसको क्या करेंगे लिख देंगे, ठीक है ना। जैसे बनाए हैं वैसे लिखेंगे, कुछ विशेष इसमें करना नहीं है, ठीक है। लिख दीजिएगा ताकि आप लोगों को ये समझ में आए, और लिख करके कमेंट में बोल दीजिएगा कि हमने लिख दिया, ठीक है ना। जरूर बताइएगा सर हमने लिख लिया। अगर नहीं लिख पा रहे हैं तो पीछे के एक आध दो लिखवाया हूँ उसको देख लीजिएगा कैसे लिखना है। मैं जैसे बता रहा हूँ वैसे बोल दे रहा हूँ, लिख लीजिए आप लोग वैसे, मैं भी नहीं चाहता कि मतलब गड़बड़ हो कुछ, ठीक है ना। सबसे पहले हमने लिखेंगे, सबसे पहले इसमें लिखिएगा, ये पहले वाले में सबसे पहले हमने ए बी दो दशमलव आठ सेंटीमीटर की मीटर की एक रेखाखंड खींचा। फिर हमने क्या किया, ए से सिक्सटी डिग्री का कोण बनाया, ए से सिक्सटी डिग्री का कोण बनाया और उसको लंबाई क्या किया हम लोग एक्स तक खींच के लेके गए, कोण बनाया और एक्स तक खींच के लेके गए, ठीक है ना। फिर हमने तीसरे में क्या किया, ए और एक्स वाली रेखा पर हमने ए डी के लिए तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर का एक चाप लगाया, जहां ये चाप कटता वहीं पे क्या हो जाएगा हमारा डी बिंदु हो जाएगा। ये डी के लिए चाप लगाया, डी हो गया।
डी से दो दशमलव छह सेंटीमीटर का एक चाप लगाया जो कि सी बिंदु के लिए है, और बी से हमने एक और चाप, मतलब बी से सी के लिए तीन दशमलव एक सेंटीमीटर का चाप लगाया जहां पे सी बिंदु है। देखिए बी मतलब कि जो दोनों चापों को मतलब लिख सकते हैं कि बी से डी से जो तीन दो दशमलव छः सेंटीमीटर का चाप और बी से जो तीन दशमलव एक सेंटीमीटर का चाप लगाने पर जहां पे ये मतलब एक दूसरे को काटते हैं वहीं पे क्या हो जाएगा हमारा सी बिंदु है। कहाँ पे हो जाएगा वहां पे सी बिंदु। अब देखिएगा लिख दीजिएगा आपको डी से हमने सी को मिलाया और बी से हमने सी को मिलाया, और जहां पे मतलब इस तरीके से मतलब लिख सकते हैं आप में अंततः हमने चतुर्भुज ए बी सी डी की रचना की। समझ में आ गया, यही बस लिखना है आपको। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में अगला सवाल देखेंगे। धन्यवाद।